हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है इस चैनल में मैं आप लोगों को कौन से अच्छे स्टॉक है, कैसे सिलेक्शन किया जाता है, राइट, कौन से पैरामीटर्स हम लोगों ने देखना चाहिए, इससे रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ। वैसे मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया कि कौन से स्टॉक हम लोगों ने निगलेक्ट भी करने चाहिए, राइट। अगर देखा जाए तो ये दोनों वीडियो एक ही पैटर्न में रहते हैं, मतलब जो अच्छे पैरामीटर्स वाले रहते हैं उनको सिलेक्ट करना है, जहाँ पे डाउटफुलनेस है, जहाँ पे हम लोगों को गड़बड़ नज़र आती है, ऐसे स्टॉक को हमेशा अवॉइड ही करना अच्छा रहता है, क्योंकि बाज़ार में पाँच हज़ार से ज़्यादा स्टॉक आप लोगों को मिल जाएंगे। सो क्यों ऐसे स्टॉक में पड़ने का जहाँ पे कोई ना कोई कॉन्ट्रोवर्सी चलती रहती है, न्यूज़ चलती रहती है, राइट, उसी के साथ साथ इन्वेस्टिगेशन चलते रहता है। सो ऐसे कंपनी में हम लोगों ने पढ़ना ही नहीं होता है। सो दोस्तों, ऐसी ही वापस हम लोग को खबर यहाँ पे देखने को मिल रही है जहाँ पे सीबीआई भी इन्वॉल्व यहाँ पे हो चुकी है। सो बहुत ही बड़ा FRAUD हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस कंपनी में। कंपनी कोई नई नहीं है, देखिए मार्केट में वही कंपनीज देखने को मिलेगी, बट जो हम लोग को सीखने को मिलता है कि क्यों हम लोगों ने ऐसे कंपनी से दूरी बरत के रखनी चाहिए, क्योंकि ऐसे इन्वेस्टिगेशन में एक एक पहलू सामने आते रहता है कि कंपनी में गड़बड़े गड़बड़े, थोड़ा सा स्टॉक ऊपर जाएगा, बाद में वापस वो डंप कर दिया जाता है। सो यही कहना चाहूँगा कि हम लोगों को ये सारी चीज़ें सीखनी होती है। तो चलिए कौन सा स्टॉक है उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। सो वीडियो को पहले स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा आज के दिन बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, सारे वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जरूर स्टडी कर लेना। Stock Market Classes को भी फॉलो कर लेना, लिंक ऊपर आए बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैनल की भी आप लोगों की मिल जाएगी। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है मेरा सिखाने का तरीका हमेशा पैटर्न वही रहेगा, चाहे हम लोग फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर की बात करें या फिर वीक की बात करें, हमेशा हम लोगों ने कंपनी के पैरामीटर देखने होते हैं। जिस दिन आप लोगों ने कंपनी की नर्व्स पकड़ ली तो फिर आप लोगों को पहले ही समझ में आएगा कि ये जो बोलते हैं ना, अ, कंपनी अच्छी है या नहीं, राइट। तो वैसे हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाता है बैलेंस शीट में रिजर्व्स देख लेना, देखिए नेगेटिव रिजर्व्स है, राइट। नेगेटिव रिजर्व्स मतलब अलर्ट हो जाना है आप लोगों ने, राइट। उसी के साथ साथ कर्जा देख लेते हैं, बाप रे बाप, आप खुद देख सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड करोड़ का कर्जा है। चलो कोई बात नहीं है, फिफ्टी थाउजेंड करोड़ का हो, शायद से बड़ी रिक्वायरमेंट होगी कंपनी की, प्रॉफिट तो जनरेट करना चाहिए। मैंने इससे पहले भी कहा है, चलो आप पचास हज़ार करोड़ ले लो, एक लाख करोड़ का कर्जा ले लो, सामने प्रॉफिट भी तो होना चाहिए। नेट प्रॉफिट अगर अच्छा है तो कोई बात नहीं। रिलायंस का भी एक लाख करोड़ के ऊपर कर्जा था, फिर भी उनका प्रॉफिट तो गजब का हुआ करता था। तो ऐसी कोई बात नहीं कि कर्जा बढ़ रहा है तो खराब है करके, बट कर्जे के सामने प्रॉफिट भी तो होना चाहिए, जो मैं आपको सिखाता हूँ। अगर कर्जे के सामने प्रॉफिट ही नहीं है मतलब वो किंगफिशर बनने जा रहा है, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें शॉर्ट टर्म बोरिंग की देख लेते हैं, ये तो फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहते हैं, फिर भी थर्टी एट थाउजेंड करोड़ है, मतलब कर्जा लेने में कंपनी एक्सपर्ट है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कैश की बात कर लेते हैं, समवेयर अराउंड सात साढ़े सात हज़ार करोड़ के आसपास का कैश यहाँ पे नज़र आ रहा है, बट वो भी चेक कर लेना चाहिए, राइट। कंपनी के अकाउंट से चेक करना चाहिए, इतने सारे गड़बड़ घोटाले सामने आ रहे हैं तो इसके ऊपर भी एक बार डीप इन्वेस्टिगेशन हो ही जाना चाहिए।
क्योंकि जैसे हम लोग कंपनी का रेवेन्यू देखें तो आप देखिए रेवेन्यू ठीक ठाक रहता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, रेवेन्यू तो सबका ही रहता है, क्या प्रॉफिट जनरेट कर पाएगी कि नहीं, राइट। तो दोस्तों प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें तो जीरो के नीचे आप देख सकते हैं, जीरो के नीचे के बारे मतलब कंपनी लॉस दिखा रही है। समवेयर अराउंड आप यहाँ पे देखोगे तो कितना रहेगा, इसके पहले साढ़े सात हज़ार करोड़ का नुकसान, पिछले क्वार्टर में लगभग इक्कीस सौ करोड़ का नुकसान, और इस वक्त तो मतलब तेरह हज़ार करोड़ का नुकसान। आप लोग खुद यहाँ पे देख सकते हो, मतलब लिमिट ही क्रॉस हो गई, तेरह हज़ार करोड़ का लॉस है कंपनी, एंड लगातार नीचे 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 जा रहा है। ऐसे कंपनी का भविष्य क्या रहेगा? चलो कोई, ये मैं इसीलिए बता रहा हूँ, ये तो नेट प्रॉफिट है, मतलब कर्जा पचास हज़ार करोड़ और उसके सामने तेरह हज़ार करोड़ का लॉस, मतलब ये ऐसी कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देती है। देन अगर हम लोग बात करें share holding pattern, thirty nine percent share promoter के पास है एंड हंड्रेड परसेंट शेयर गिरवी है पूरे साल भर की बात करें तो, मतलब कंपनी के पास अपने शेयर्स है ही नहीं, कर्जा भी उठा के रखा है वो भी ऐसा ही, कोई अच्छा ढंग का असेट ही नहीं है इनके पास कि वो सामने वाले को देके कर्जा उठा सके। सो ये पैरामीटर ही हम लोगों को बता देता है बॉस यहाँ से भाग लो, ये कंपनी कुछ ठीक नज़र नहीं आती। जो मैंने सेवन पैरामीटर्स आपको सिखाए, हमेशा उसको डीपली फॉलो करते रहना आपके पोर्टफोलियो में। चलो मैं मान लेता हूँ अच्छा स्टॉक कभी मिस हो सकता है, हो सकता है, इसमें कोई शक की गुंजाइश, बट बुरा शेयर आ ही नहीं सकता है। इतने पैरामीटर्स वहाँ पे मैंने फिल्टर लगा के रखे हुए हैं, प्रॉपरली फॉलो करोगे तो नहीं अटकोगे। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें छः परसेंट थे वो भी निकल गए, ढाई परसेंट के आसपास है। डी I S की बात कर लेते हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, तीन सवा तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट हम लोग बोल सकते हैं। अभी पब्लिक शेयर होल्डिंग अभी देख लेना, पब्लिक शेयर होल्डिंग तो ज़्यादा रहेगी, फिफ्टी परसेंट से आप लोग खुद देख सकते हो फिफ्टी फोर पॉइंट एट सेवन हो गया, राइट। बहुत सारे लोगों को लगेगा सर इससे पहले भी आपने इस स्टॉक के बारे में वार्न किया है, फिर भी वीडियो की दोस्तों ये बनाना पड़ेगा ही, क्योंकि आज भी देखिए ये चैनल हर किसी को नहीं पता है अभी तक, एंड बहुत सारे लोग इसको देखते हैं एज ए एंटरटेनमेंट करके, बहुत ही डीपली स्टडी करने वाले कम है। जिन्होंने किया है स्टडी उनके लिए अभी तो ये बच्चों का खेल है मार्केट, उनको समझ में आता है कि सही क्या गलत क्या, इतना तो समझ में आता है। सो ये आप देख सकते हैं कि कैसे कोई खरीद सकता है ऐसे कंपनी को जहाँ पे कंपनी पचास हज़ार करोड़ का लोन लेके बैठी है, तेरह हज़ार करोड़ का नुकसान पे है, प्रमोटर ने खुद के शेयर हंड्रेड परसेंट गिरवी रखे, फिर भी पिछले क्वार्टर में हम लोग को फिफ्टी फोर पॉइंट एट सेवन, मतलब इतना ज़बरदस्त। एंड बाकी का भी हिस्सा बेच देंगे ना वो प्रमोटर, वो तो गिरवी रखा है, वो बेच देगी ना कंपनी तो वहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर खरीद लेंगे उसको, पब्लिक खरीद लेगी उसको, एंड बाद में बोलते हैं कि मार्केट से पैसा नहीं बनता है। ऐसे कंपनी में कहाँ से पैसा बनेगा? ये कंपनी देख के आपको कौन से एंगल से अच्छी लगी ये कंपनी आप लोगों को? कोई पैरामीटर नहीं है इसमें, कोई एक पैरामीटर नज़र नहीं आ रहा कि इस कंपनी को मैं खरीदूँ, राइट। कंपनी के चार्ट की बात करें, सत्रह रुपये अठारह रुपये का स्टॉक नजर आ रहा है। आप खुद देख सकते हो, पाँच दिन का चार्ट पैटर्न पकड़ लेते हैं यहाँ पे, पाँच दिन का चार्ट पैटर्न, एक महीने का चार्ट पैटर्न, छः महीने का चार्ट पैटर्न, राइट, एक साल का चार्ट पैटर्न, उसी के साथ साथ पाँच साल का चार्ट पैटर्न, ये देख लेना। मतलब क्या समझ में आता है यहाँ पे इतनी बड़ी गिरावट, मतलब कुछ तो गड़बड़ है दया बोलते हैं ना, मतलब FRAUD के केसेस है, यही, यही से समझ में आ जाता है कि गड़बड़ है। बट उसके बाद भी फिफ्टी परसेंट क्या करते हैं रिटेल इन्वेस्टर ऐसे शेयर में निवेश करके बैठे हुए इस होप में कि कल जाके शायद से इनको रिटर्न। ये आप लोग देख रहे हैं ये कितने लेवल पे था, समवेयर अराउंड 600 आप देख सकते हो। एंड आज कितने पे मिल रहा है, 17 रुपये। तो उनको लगता है ये 17 रुपया वापस कभी तो 600 हो जाएगा। ये सिर्फ नए लोगों के साथ होता है, क्योंकि मेरे भी जो जर्नी की शुरुआत थी वो ऐसे ही थी, लगता था कि ये वापस जाएगा करके। बट ये तो सोचो, कोई आपको आईफोन जो 1.5 लाख का मिलता है अप्रॉक्सीमेटली, वो आपको 15,000 में या फिर 1500 में दे रहा है, कुछ तो गड़बड़ होगा ना, चोरी का हो सकता है या फिर अंदर कुछ तो गड़बड़ रहेगा उसमें। पंद्रह एक लाख पचास हज़ार का फ़ोन आपको 1500 में मिल रहा है, कुछ तो गड़बड़ है। वैसे ही 600 का शेयर आपको 17 में कोई दे रहा है, कुछ तो गड़बड़ रहेगी, कभी इन्वेस्टिगेशन किया है, यही तो चीज़ चेक करनी होती है। सो इसलिए कहना चाहूँगा ऐसे कंपनी से दूर रहना होता है दोस्तों। एंड अभी हम लोग न्यूज़ के ऊपर आ जाते हैं, पर उससे पहले भी एक छोटा सा डेटा देख लेते हैं। ये देखिए 24 मार्च आज के दिन, देखिए ट्रेडिंग होना कोई बुरी बात नहीं, होते रहेगा, बट इसमें डिलीवरी देखना 76% से ज़्यादा डिलीवरीज उठाई गई है एंड इसमें मैक्सिमम रिटेल इन्वेस्टर ही रहेंगे, राइट। सो ऐसे स्टॉक में बिल्कुल पढ़ना नहीं होता है, अगर आप पढ़ोगे तो फिर आप ही लोगों का नुकसान यहाँ पे होने वाला है। सो, दोस्तों आर्टिकल अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे ओपन कर लिया हूँ, तो आप देख सकते हो the Central Bureau of Investigation CBI has book, right, किसी से रिलेटेड ये चीज़ें देखने को मिल रही है। तो दोस्तों DHFL, again DHFL and उनके जो डायरेक्टर है उनके ऊपर आरोप है कि उन्होंने समवेयर अराउंड 2.60 लैक्स fictitious home loan account create किए, मतलब झूठे अकाउंट्स बना लिए जो कि वास्तविकता में थे ही नहीं। कितने, 2.5 लाख बोल लेते हैं, 2.5 लाख के आसपास। एंड उनसे क्या करते थे आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसमें से कुछ अगर हम लोग बात करें, some of which were use to claim the interest subsidies, किससे रिलेटेड, तो प्रधानमंत्री जो आवास योजना थी उससे रिलेटेड ये उसका फ़ायदा उठाने के लिए, मतलब झूठे अकाउंट बना लिए गए। मतलब आप ल-, अंदाज़ा लगा सकते हो कि ऐसी अभी ये चीज़ें आज सामने आ रही है, बट हम लोग को हिंट तो पहले ही आ गया था ना कि 600 रुपये का स्टॉक 60 रुपये पे है, 90% क्रैश हो गया, क्या उसमें इंटरेस्ट है, फिर भी लगाते हैं बहुत सारे लोग पैसा। सो ऐसे चीज़ों में दोस्तों नहीं पड़ना है, वरना आप लोग देख सकते हो आप ही का नुकसान यहाँ पे हो सकता है। बहुत सारी इरेगुलरिटीज़ यहाँ पे सामने आ रही है। ऑडिटर ने ये सारी चीज़ें फाइंड की है कि DHFL में बहुत कुछ गड़बड़ यहाँ पे चल रही है। एंड खुद आप लोग देख सकते हैं प्रमोटर कपिल एंड धीरज वाधवान, इन दोनों की अगर हम लोग बात करें, both book along with the company, मतलब हम कह सकते हैं कि सीबीआई ने अरेस्ट भी किया है, ऐसा भी चीज़ें हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। एंड इससे रिलेटेड जो 2.5 लाख अकाउंट्स बनाए थे ना, उससे रिलेटेड फेक अकाउंट से उन्होंने क्या किया था, 14,000 करोड़ के होम लोन बोरोवर्स यहाँ पे दिखा के ये चीज़ों का घोटाला यहाँ पे किया है। मतलब बहुत ही हम लोग कह सकते हैं अभी क्या इसमें डीप जाने का, इतने सारे वीडियोस में बना चुका है, इससे पहले भी कितने सारे हम लोग को FRAUD की चीज़ें हम लोग को देखने को मिली थी DHFL में। सो यही कहना चाहूँगा कि दूर रहिए ऐसे कंपनी में। 15,000 करोड़, 14,000 करोड़ का FRAUD है, आप लोगों के सामने देख सकते हो, और इससे पहले भी बड़ा FRAUD हो चुका है। सो सीखने का एक ही मकसद है दोस्तों यहाँ पे, कि ऐसे स्टॉक से हमेशा दूर रहना होता है। रिटेल इन्वेस्टर जो लोग नए हैं मार्केट में, बिल्कुल नए हैं, उनको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, ऐसे ये एक स्टॉक नहीं है, ये एक स्टॉक की बात नहीं हो रही, यहाँ पे ऐसे बहुत सारे STOCKS है मार्केट में आपको मिल जाएंगे जो कि एक ज़माने में हज़ार के थे, आज दस पे चल रहे हैं। तो उसके पीछे कुछ तो कहानी होगी, राइट, वो कहानी पढ़नी है, राइट। कुछ स्टॉक ऐसे भी मिलेंगे कि शायद से वहाँ पे जान आ सकती है, जैसे कि येस बैंक है, थोड़ा सा वो अभी वहाँ पे सुधर रहा है, राइट। तो ऐसे भी स्टॉक आपको मिलेंगे। बट DHFL की अगर मैं बात करूँ, ऐसे स्टॉक बिल्कुल मतलब फॉलो नहीं करना है, दूर रहना है। यहाँ पे बीच में आप लोगों को पता है पिरामल एंटरप्राइजेस, इसको खरीदने से रिलेटेड भी न्यूज़ सामने आई थी। आपको कोई भी फायदा यहाँ पे नहीं होने वाला है, आपके शेयर्स यहाँ पे कैंसिल हो सकते हैं। सो इतना ही कह सकता हूँ दोस्तों, ऐसे स्टॉक से दूर रहना है। एंड अगर आपको लगता है ये वीडियो बार बार हो रहे हैं दोस्तों, तो ये इसीलिए बनाने पड़ रहे हैं क्योंकि आप खुद देख सकते हैं पब्लिक शेयर होल्डिंग लगातार यहाँ पे बढ़ रही है, अभी 54 है, 55 है। मैं अभी भी कहना चाहूँगा कि अगर प्रमोटर की हिस्सेदारी F I S D S अगर यहाँ पे अपनी हिस्सेदारी सोल्ड करते हैं तो पब्लिक और भी इसको खरीदेगी इसी होप में कि ये वापस ऊपर जाएगा करके। एंड होप दिखाई जाएगी, ये 17 का 70 तक लेके जा सकते हैं। फिर बाद में ऐसा लगेगा अरे काश मैंने निवेश किया था, वो 70 से इतना तोड़ देंगे कि 7 रुपये तक लेके आएंगे, आपको एग्जिट का टाइम ही नहीं मिलेगा। सो ऑपरेटर का स्टाइल ही ऐसा होता है, राइट। तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, पैरामीटर्स जो बोलते हैं ना, स्टडी अगर आप करोगे ना, जो सीखा हुआ इंसान रहता है ना, उसको आप कभी बेवकूफ़ नहीं बना सकते। बे-, बस वही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पे फॉलो करनी है, राइट। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting next video. तब तक के लिए बाय बाय।